53% भारतवासी हमारे धार्मिक विविधता यानी रिलीजियस डाइवर्सिटी को देश के लिए अच्छा मानते हैं, लेकिन करीबन 25% इसी unity in diversity, अनेकता में एकता को हानिकारक मानते हैं। 60% से ज्यादा इंडियंस आज भी ये मानते हैं कि उन्हें औरतों को रोकना चाहिए इंटरकास्ट या इंटर रिलीजियस शादी करने से। 59% का यह मानना है कि भारतीय पहचान होती है जब आप हिंदी भाषा बोल सकते हैं। सर्वे किए गए 72% लोगों का यह मानना है कि अगर कोई बीफ खाता है तो वो हिंदू नहीं कहलाया जा सकता है, और उससे भी ज्यादा 77% मुस्लिम्स का यह विश्वास है कि जो पोर्क खाने वाला है वो मुसलमान नहीं हो सकता है। आप सोच रहे होंगे ये क्या हो रहा है भाई, देशभक्त चैनल पर तो ये सब नहीं होता है, क्योंकि चैनल देखने वाले ये जानते हैं कि हमारे यहां स्पेकुलेशन नहीं होता है, फैक्ट्स पर बातें होती हैं, और कॉमेडी तो वैसे में भी फ्री में मिल ही जाता है हमारे देश में। और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया, यहां आज तक हमने कभी mainstream opinion poll, exit poll, state of the state poll को इस चैनल पर जगह नहीं दी है। लेकिन आज हम एक पोल सर्वे के बारे में, एक पोल सर्वे के फाइंडिंग्स के बारे में बात जरूर करेंगे। एक सर्वे जो हमें यह सवाल पूछने पर मजबूर कर दे रहा है कि आज हमारा समाज किस हद तक बटा हुआ है और कौन बांट रहा है। क्या हम देशवासी हमेशा से ही ऐसे बटे हुए थे? हम में हमेशा से ही एक दोहरापन रहा है? बस कभी मुगलों ने, कभी अंग्रेजों ने और कभी हमारे नेताओं ने उसका फायदा उठा लिया। यह सर्वे विश्व प्रसिद्ध Pew Research center ने 4 महीने लगाकर किया है, तो यह टीवी चैनल वाले एग्जिट पोल सर्वे से तो बहुत ज्यादा रिलायबल है, डिटेल्ड है। लेकिन मैं भी मानता हूं कि कोई भी सर्वे 100% एक्यूरेट नहीं होता है, रिलायबल 100% नहीं होता है। उसके बारे में अभी थोड़ी देर में बात करते हैं। सबसे पहले मैं यह कहना चाहता हूं कि आंकड़ों पर मत जाइए, परसेंटेज रिजल्ट्स पर मत जाइए। वो पीयूष जी कहते हैं ना, don't get into that maths, बल्कि आने वाले सर्वे के सवालों को ध्यान से सुनिए और खुद से पूछिए। एक सेल्फ टेस्ट लेते हैं ना, और पता करते हैं कि भाई हमारी विचारधारा कहां है, हम Liberal हैं, प्रोग्रेसिव हैं, या समाज में ये बढ़ती जो दूरियां हैं उसके भागीदार हैं विदाउट इवन नोइंग। मेरा मन भी इस सर्वे को देखकर कह रहा था कि ये नहीं मानते हैं, ये मानने का मन ही नहीं है। लेकिन इस सर्वे में उठाए गए सवाल और दिए गए जवाब में से बहुत कुछ दिखता है। यह दिखता है कि ये देश की राजनीति जो हो रही है वो क्यों हो रही है और किसके अनुमति से हो रही है। नेता टाइप लोगों को तो हम ऐसे में भी कोसते रहते हैं, लेकिन अपने गिरबान में कितने बार झांक के देखते हैं भाई साहब।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
शुरुआत करते हैं आजकल के सबसे बड़े और बर्निंग टॉपिक पर, हैशटैग love jihad. हमारी बेटियां आजकल बहुत ज्यादा खतरे में हैं, बेटे तो खतरे में होते ही नहीं है। सर्वे में 91% भारतीयों ने कहा कि उनके पास रिलीजियस फ्रीडम है। 80% ने यह भी कहा कि सारे धर्मों का सम्मान उनके धर्म की पहचान है, उसका मूल आधार है। तो अच्छी बात है भाई, है रिलीजियस टॉलरेंस, हम सब सब साथ, unity in diversity.
लेकिन थोड़ा सा डीपर जाओ ना, scratch the surface, तो ये बात साफ निकल के आती है कि हम कितने कंजर्वेटिव हैं और आपस में ही कितने दूर हैं। 67% हिंदूज ने सर्वे में कहा कि inter religious marriages of Hindu women, उसको रोकना जरूरी है। और इस आंकड़े से और भी ज्यादा करीबन 80% मुस्लिम्स ने यह कहा कि उनके समुदाय की औरतों को इंटर रिलीजियस शादी करने से रोकना चाहिए। ये जो रंजिश है ना, ये दोनों तरफ से है। ये आंकड़े मानने का मन नहीं करता है, लेकिन शायद इसीलिए हर दिन कोई नया एंटी love jihad law पास हो रहा है और उसे लोग चुपचाप मान भी ले रहे हैं। ऐसा नहीं है कि देश में फोर्स कन्वर्जन्स नहीं होती हैं, यह बात भी है, यह बात सच है, लेकिन ऐसे सोच से, ऐसे थॉट प्रोसेस से कई और केसेस ऐसे सामने आएंगे जहां मर्जी से भी की गई इंटर रिलीजियस शादी को नलिफाई कर दिया जाएगा, उसको क्राइम बना दिया जाएगा और अगले ही दिन कम्युनिटी में शादी हो जाएगा, बोलने का मौका तक नहीं मिलेगा। यही नहीं, ओवरऑल सर्वे किए गए लोगों में 62% से ज्यादा लोगों का यह भी कहना है कि इंटरकास्ट मैरिज भी नहीं होने चाहिए। और मजेदार बात यह है कि ये जो ट्रेंड है ना, ये सारे तबकों में देखा गया है। जनरल कैटेगरी ले लीजिए, हाईली एजुकेटेड ग्रुप्स ले लीजिए, दलित ले लीजिए, सबका यही मानना है कि इंटरकास्ट मैरिज को रोका जाना चाहिए। और आप यहां सोच रहे थे कि आईआईटी डिग्री और आईएएस होने से दिमाग खुल जाता है, दिमाग उजागर हो जाता है। देखिए, दिल तो यही कहता है कि ये आंकड़े गलत होंगे, लेकिन जब ये हेडलाइंस हम देखते हैं ना, नए love jihad लॉज, लोगों की चुपचाप से उसको मंजूरी देना, तो ये बात हलक से उतारनी पड़ती है कि हम में से जो मेजॉरिटी है कम से कम, वो आज बुरी तरीके से बटी हुई है। पॉइंट नंबर 2 पे जाने से पहले एक आंकड़ा और भी मैं आपको बता दूं, ये हमारा वाला आंकड़ा है, ये Pew Research का नहीं है। deshbhakt के रेगुलर व्यूअर्स जो हैं उनमें से सिर्फ 50% सब्सक्राइबर्स हैं, बाकी सब आके देख के ओके टाटा बाय बाय खत्म। अरे भाई सब्सक्राइब बटन दबाओ जल्दी से, आए देशभक्ति थोड़ी सी दिखाओ। और यहां एवरीबॉडी is welcome ना, यहां कोई पाबंदी नहीं है, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। चलिए जल्दी चलते हैं पॉइंट नंबर 2 की तरफ। जिन लोगों को सर्वे किया गया उनमें से अराउंड 2/3 या एग्जैक्टली लिख लीजिए तो 64% का यह मानना है कि सच में इंडियन होने के लिए हिंदू होना जरूरी है। और तो और 59% ने यह भी कहा कि भारतीय पहचान हिंदी भाषा बोलने से बनती है। अब आप कहोगे यार ये कैसा सवाल है और ये कैसा मैट्रिक्स है, और अगर ये सच भी है तो इससे क्या पता चलता है? यही तो पॉलिटिक्स का खेल है my friend. Pew research ये कहती है कि जिन लोगों ने हिंदी हिंदू दोनों को भारतीय होने से लिंक किया, ज्यादातर उन्होंने ही बीजेपी को वोट दिया। इसका मतलब यह है कि बीजेपी ने अपनी आइडेंटिटी पॉलिटिक्स में सॉलिड पकड़ बना के रखी है। जिन लोगों का आइडिया ऑफ बीइंग इंडियन जुड़ा हुआ है एक पार्टी से, जब आइडेंटिटी पॉलिटिक्स इतनी गहरी हो जाती है ना, तो उसको तोड़ना या उसको चेंज करना, उसको चैलेंज करना उतना ही मुश्किल हो जाता है। यह बात शायद कांग्रेस ने अभी तक समझने शुरू भी नहीं की होगी। आए अगेन बताने की जरूरत नहीं है यहां, ये हिंदू हिंदी india वाला जो कनेक्ट है ये ज्यादातर नॉर्थ एंड सेंट्रल india में देखा जाता है। साउथ india में ये लिंकेज इस सर्वे में भी सिर्फ 5% तक रह गया था। इससे यह बात भी क्लियर होती है क्यों बीजेपी साउथ india में स्ट्रगल करती है जबकि नॉर्थ में उसकी जीत आसानी से तय हो जाती है। पॉइंट नंबर 3, अब आते हैं Pew Research के सबसे दिलचस्प खोज पे। सर्वे किए गए 72% हिंदूज का यह मानना है कि जो बंदा बीफ खाता है वो हिंदू नहीं कहलाया जा सकता है। चलो ठीक है भाई, आस्था का विषय है, मान लेते हैं। लेकिन उसी सर्वे में 72% से गिर के सिर्फ 49% लोगों का यह मानना है कि अगर कोई इंसान भगवान को ही नहीं मानता है तो वो हिंदू नहीं हो सकता है। उससे भी कम 48% का यह मानना है कि अगर कोई बंदा कभी मंदिर नहीं गया हो जिंदगी में तो वो हिंदू नहीं है। यहां मैं फिर से बता दूं कि साउथ india में ये खाने के बेसिस पे धर्म से डिस्क्वालिफिकेशन कम है, अराउंड 50%, जबकि नॉर्थ india में खाने वाला डिस्क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया गया है 83% तक। तभी ये खाने वाले सारे कांड आपको नॉर्थ में ही ज्यादा दिखते हैं। इस खाने के सवाल पे 77% मुस्लिम्स का कहना है कि अगर कोई पोर्क खाता है तो वो मुसलमान नहीं कहा जा सकता है। और यहां भी <laughs> अगर कोई कभी मस्जिद नहीं गया तो सिर्फ 61% कह रहे हैं कि वो मुसलमान नहीं है। तो चौंका देने वाली बात यह है कि आप क्या खाते हैं वो इतना बड़ा फैक्टर बन जाता है आपके रिलीजियस आइडेंटिटी पे, ये नहीं कि क्या करते हैं। आपको क्या लगता है कि ये वाला सवाल सही है, ये वाले जवाब सही हैं? नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा, क्योंकि मैं भी थोड़े असमंजस में हूं। पॉइंट नंबर 4, टीवी पर मिले सुर मेरा तुम्हारा तो बहुत चला लो, लेकिन सच्चाई तो तब सामने आती है जब बात पड़ोसी की आती है या बात किराएदार की आती है। Pew Research की ये एक फाइंडिंग है जो हम सब जानते हैं लेकिन खुल के मानते नहीं हैं। इस सर्वे में पाया गया कि 45% हिंदूज हैं वो खुल के कह रहे हैं कि उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है कि उनका पड़ोसी कौन है, क्रिश्चियन, मुस्लिम, सिख, बुद्धिस्ट, जैन, जो भी है। ये सुन के अच्छा लगा। लेकिन उतने ही लोग, अनदर 45% ये भी कह रहे हैं कि उनको प्रॉब्लम होगा अगर इनमें से, इन रिलीजन, इन समुदाय में से और कोई भी उनका पड़ोसी बने। इस मामले में जैन्स तो सबसे ज्यादा कंजर्वेटिव निकले। 61% जैन्स कह रहे हैं कि भाई उनको अपने पसंद का ही पड़ोसी चाहिए। जहां तक टेनेंट्स की बात है, कोई breaking news तो है नहीं यहां। हाउसिंग डिस्क्रिमिनेशन प्रोजेक्ट जो कि Article 14 में छपा था, लिंक नीचे दिया हुआ है मैंने, उसके मुताबिक यह बात स्टेटिस्टिकली अब साफ हो चुकी है कि जो एक्सक्लूजन ऑफ मुस्लिम टेनेंट्स है वो हमारे देश के कॉस्मोपॉलिटन शहरों में अब आम सी बात बन चुकी है। इसी के वजह से मुस्लिम ओनली लोकेलिटीज को बढ़ावा मिलता है। यह फिनोमिना अच्छा तो नहीं है और सबसे ज्यादा फायदा किसको मिलता है वो आप हर 5 साल समझ सकते हैं।
फन फैक्ट, ये जो नेबर्स और टेनेंट्स के अगेंस्ट जो डिस्क्रिमिनेशन होता है on the basis of religion, ये क्लास एग्नोस्टिक है, यानी कि एजुकेशन या पैसा इस बीमारी को ठीक नहीं कर सकती है, बिल्कुल नहीं। हाउसिंग डिस्क्रिमिनेशन प्रोजेक्ट का यह कहना है कि दिल्ली के रईस कॉलोनीज में ये डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव और भी ज्यादा है। एंड फाइनली पॉइंट नंबर 5, आजादी के 70 साल से ज्यादा हो चुके हैं, लेकिन Pew Research का यह फाइंडिंग है कि अभी भी हम खतरे में हैं, डर का माहौल है। मजे की बात यह है कि सबको खतरा लग रहा है, सबको डिस्क्रिमिनेशन लग रहा है। 24% सर्वे किए गए मुसलमानों को लगता है कि उनके खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन होता है, उनको सामना करना पड़ता है डिस्क्रिमिनेशन का। 21% सर्वे किए गए हिंदुओं को लगता है कि भाई डिस्क्रिमिनेशन उनके साथ हो रहा है। एंड 18% सिखों ने भी यह बात कही कि उन्हें पर्सनली पिछले एक साल में डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ा है, और जिनकी आर्थिक हालत खराब है उन्हें यह डिस्क्रिमिनेशन ज्यादा फेस करना पड़ा। अब ये जो खतरा है ना, ये जो डिस्क्रिमिनेशन है ना, ये जो एक दूसरे को शक की निगाहों से देखना है ना, यही वो फॉल्ट लाइंस है, वो क्रैक्स हैं जिन्हें नेता टाइप लोग ढूंढते रहते हैं। फिर क्या करते हैं वो आते हैं, फॉल्ट लाइन को बड़ा करते हैं, फिर और बड़ा करते हैं, और फिर अपने आप को उस फॉल्ट लाइन के अंदर विराजमान कर लेते हैं। जिस दिन ये क्रैक्स, ये फॉल्ट लाइंस कम होंगी, बंद हो जाएंगी, सील हो जाएंगी, उस दिन ये नेताओं के दुकानें बंद हो जाएंगी। Pew Research की माने तो सर्वे में सारे धर्मों के लोगों ने, यंग एंड ओल्ड, ये माना है कि धर्म उनके जिंदगी का एक अहम हिस्सा है। ये trend educated, less educated, rich and the poor में देखा गया है इक्वली। ये इस थ्योरी के विपरीत जाता है जो कहता है कि आर्थिक तरक्की के साथ साथ धार्मिक आस्था में ओवरऑल कमी आती है। इनफैक्ट सर्वे किए गए 95% हिंदू वोटर्स ने यह बात भी मानी कि धर्म उनके जीवन में एक अहम हिस्सा है। 73% ने यह कहा कि वो रोज पूजा करते हैं। इस फैक्ट से इस बात को समझने में आसानी हो जाती है और जरूरी भी है समझने के लिए कि आजकल विकास की बात ना के बराबर होती है। आर्थिक मंदी छाई हुई है, नौकरियां नहीं है, लेकिन लोग तब भी कंप्लेन नहीं कर रहे क्योंकि उनको लगता है कम से कम उनकी आस्था, उनका धर्म सुरक्षित है। इसीलिए मंदिर निर्माण का कार्यक्रम सरकार के लिए इतना अहम है, इतना जरूरी है, क्योंकि ये लोगों की आस्था से है जुड़ा हुआ। ये सिर्फ सरकार का पर्सनल एजेंडा यहां नहीं चल रहा है, ये लोगों की भी मंशा है। उधर दूसरी तरफ AIMIM जैसी पार्टीज, ओवैसी जैसे लीडर्स डर का माहौल, डिस्क्रिमिनेशन का एंगल लेकर अपना पॉलिटिकल एजेंडा आगे कर रहे हैं। यूपी में जहां एक तरफ चुनाव में आपके पास योगी है तो दूसरे तरफ आपके पास ओवैसी है जो कोशिश कर रहे हैं 100 के आसपास सीट्स से कंटेस्ट करने के लिए।
तो देखिए, फाइनली तो मैं यही कहूंगा कि मैं इस पोल पर आपको विश्वास करने के लिए नहीं कहूंगा, इस नतीजों को आप मत मानिए। हाँ, ये बात अलग है कि ये पोल अभी दुनिया भर के लोग पढ़ रहे हैं, वो कंपनियां भी पढ़ रही हैं जो हमारे देश में पैसा लगाना चाहेंगी। मेरा दिल तो कह रहा है इस पोल को झूठ साबित कर देते हैं। ये पूछ लेते हैं कि 30,000 लोगों का सर्वे किया है, देश के बारे में तुम वर्डिक्ट कैसे दे सकते हो सिर्फ 30,000 लोगों से बात करके? Pew Research, क्या उनका रिसर्च आज तक कभी गलत नहीं हुआ है? अरे सर्वे में 23,000 हिंदूज हैं, करीबन 3,500 मुसलमान हैं, 2,000 सिख हैं, 1,000 क्रिश्चियन हैं, 700 बुद्धिस्ट हैं। तो ये जो आंकड़े हैं इसी से तो अपने आप में बायस आ जाएगा ना। और north south east west split कहां है बताइए आप मुझे? इतना वेरिड कंट्री है india. ये सारे सवाल हैं, लेकिन जैसा मैंने कहा शुरुआत में, ये एपिसोड पोल रिजल्ट के लिए नहीं बनाया है, बल्कि उन चुभते सवालों के लिए बनाया है जो सवाल हमें पूछने चाहिए, जिससे हमें यह भी एहसास हो कि हम कहां हैं, Liberal, conservative या बन गए हैं कट्टर, जिससे हमें इस समाज में और आए हुए ये देश में जो पॉलिटिकल, ये जो कम्युनल हवा जो चल रही है वो क्यों चल रही है, किसके कहने पर चल रही है, किसके अनुमति से चल रही है, उसे समझने में I think ये काफी हेल्प करता है ये सर्वे। और अगर हम समझ जाते हैं, अगर हम मान जाते हैं, तो शायद इसका हम इलाज भी कर सकते हैं कि हमारे साथ गलत क्या हो रहा है। क्योंकि देखिए, अगर सच में विकास चाहिए, अगर चाहिए आर्थिक तरक्की चाहिए, अगर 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 अगर, तो ये छोटी सोच, ये नोचा नोची, ये दंगे फसाद, ये डिस्क्रिमिनेशन, ये सबको छोड़ना तो पड़ेगा ही। साथ में रहना होगा, साथ में काम करना होगा, नहीं तो लगे रहो, मरते रहो। दुनिया में और भी जगह है जहां विकास को बुलाया जा रहा है, जहां अच्छे दिन के आमंत्रण लेटर छप रहे हैं, वो चले जाएंगे वहां।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
अरे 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 अरे, एडिटर तो एपिसोड ही खत्म कर देता है। एक जरूरी आंकड़ा अभी भी रह गया है, ओनली 27% Indians are financially literate. अपने पैसों को संभालना, उसे इन्वेस्ट करना करीबन 1/4 के आसपास भारतीयों को ही आता है। और ये Pew Research का फाइंडिंग नहीं है बाय the way, ये हमारी सेबी, हमारी देश की सेबी कहती है। और टाइम आ गया है कि इसको जल्दी से बदला जाए। आप भी अपनी इन्वेस्टमेंट जर्नी शुरू करिए। और ये अब और भी आसान हो गया है विद ऐप्स लाइक कुवेरा, जिससे आप अपने फोन पे अपने घर बैठे बैठे म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और बेस्ट पार्ट है कि ये एक फ्री एडवाइजरी प्लेटफॉर्म है कुवेरा, जहां आप अपने लाइफ गोल्स के हिसाब से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस ऐप का गाइड करेगा कि आपको कौन सा म्यूचुअल फंड लेना चाहिए अपने गोल के मुताबिक। इस पे आप डिजिटल गोल्ड खरीद सकते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस ले सकते हैं बहुत कम दामों पर। कुवेरा के थ्रू आप 1000 से ज्यादा यूएस स्टॉक्स में भी अब इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसमें आप फिक्स डिपॉजिट भी ले सकते हैं, इन्वेस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से रेट्स कंपेयर करके। ये सब आपको जीरो कमीशन पे मिलता है, बड़ी आसानी से मिलता है। कुवेरा को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने लगातार 3 साल से बेस्ट फिनटेक अवार्ड भी दिया हुआ है। सब मिलता है आपको। बेस्ट वेल्थ मैनेजमेंट ऐप है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। नीचे कुवेरा का लिंक दिया हुआ है, एक बार ट्राई करके देखिए।